अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब सही सलामत है। आज आपके साथ मैं Layered neemki recipe शेयर करने जा रही हूँ। आप इसे namak paare भी कह सकते हैं। ये दिखने में बहुत ही खूबसूरत दिखती है और खाने में भी बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। आप देख रहे हैं कि ये कितना खूबसूरत दिख रही है। आप इसे स्टोर कर सकते हैं कई दिनों तक और आराम से इसे बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और इसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप मैदा लिया है और इसमें अभी मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। और नमक डालने के बाद इसे हमें खस्ता करना है, इसलिए हम थोड़ा सा इसमें तेल डालेंगे। आप चाहें तो घी डाल सकते हैं, पर मैं इसे तेल से ही बनाऊंगी। तो मैं रिफाइंड तेल डाल रही हूँ। थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डालें क्योंकि हमें खस्ता करना है इसे, तभी ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। अगर खस्ता नहीं होगी तो क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे। तो खस्ता आप देख रहे हैं ये मुट्ठी बन रहा है, मुट्ठी में आ रहे हैं। इसी तरह मुट्ठी में जब आए आपको पता चल जाएगा ये खस्ता हो गया है। तो मैं इसमें एक अंडा डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना ना चाहे तो आप बिना अंडे का भी बना सकते हैं, लेकिन अंडे डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अभी मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो तैयार कर रही हूँ। और डो ज़्यादा नरम नहीं होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा सख्त। तो मैंने एक डो तैयार कर लिया है और डो को तकरीबन पाँच सात मिनट तक अच्छी तरह से मसल लेना है। तो आप देख रहे हैं डो ज़्यादा नरम ना ज़्यादा सख्त है। तो इसे मैं अभी दो टुकड़ों में डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि हमें इसे दो रोटी बेलना है बड़े साइज़ की। तो इसे अब बड़े साइज़ ही रखें। तो अभी मैं रोटी बेल रही हूँ। तो किचन सरफेस पर मैंने मैदा डाल दिया है और बहुत ही पतला सा बड़ा सा रोटी बेलना है। हमें बड़े साइज़ की रोटी बेलना है क्योंकि हम रोटी का रोल बनाएंगे। इस रोल से ही इसे लेयर्ड बहुत सारे लेयर बन जाएंगे, बहुत सारे परतें बन जाएंगे। तो आप जितना चाहे उतना पतला करें इसे। अब ज़्यादा पत, जितना पतला करेंगे उतना ही ये क्रिस्पी बनेंगे। तो मैंने रोटी बेल लिया है, आपने देख लिया है, ये बहुत ही पतला है। इसी तरह पतला करें। तो अभी मैं इसमें ऊपर मैदा छिड़कूंगी क्योंकि रोल बनाने के लिए ऊपर मैदा छिड़कना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो रोल चिपक जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा मैदा डालना है, आप जितना चाहे उतना मैदा डालें।
तो इसी तरह मैदा डाल के अच्छी तरह से फैला लेना है। तो आप देख रहे हैं कितना मैदा मैंने डाल लिया है। इसी तरह मैदा डालें, नहीं तो रोल चिपक जाएंगे तो आपके सारे मेहनत पानी में चल, चला जाएगा। तो मैंने ऑलरेडी एक रोल तैयार करके रखा था। मैंने आपको बोला था दो रोटी तैयार करना है, तो मैंने आपको दो रोटी नहीं दिखाया क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो ऑलरेडी मैंने एक रोटी बेल के रोल तैयार कर लिया है। तो अगली जो रोल का एक लास्ट हिस्सा हिस्सा है उसको इस रोटी के साइड से थोड़ा सा बेलन से बेल के इसे चिपक लेना है। फिर अब देख रहे हैं मैं किस तरह रोल कर रही हूँ। थोड़ा सा रोल करें और फिर मैदा इसे मैदा छिड़कना है। बहुत ज़्यादा मैदा इसे अच्छी तरह से छिड़क के लगाए, नहीं तो चिपक जाएंगे। अगर चिपक जाए तो आपके सारे मेहनत पानी में चला जाएगा। ये बिल्कुल लेयर्ड नहीं बनेंगे। जब आप फ्राई करेंगे तो ये लेयर खुलेंगे नहीं, ये चिपक के रह जाएंगे। तो इसी तरह मैदा लगाते रहे और रोल करते रहे। और आखिरी हिस्सा थोड़ा सा टेढ़ा मेरा है तो मैं छुरी से काट रही हूँ। और उसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें पानी लगा रही हूँ किसे इसके साथ चिपक लेना है, ताकि रोल के साथ ये आखिरी हिस्सा चिपक जाए, नहीं तो फ्राई करते वक्त ये खुल जाएंगे। तो रोल बहुत ज़्यादा टाइट ना करें और ना ही ज़्यादा ढीला। तो इसी तरह रोल मैंने बना लिया है। आप देख रहे हैं ये मोटा रोल तैयार करना है। दो रोटी के साथ ये रोल बनाना है, बहुत मोटा। तो मैं साइड वाला हिस्सा काट रही हूँ और अब थोड़ा सा टेढ़ा काटना है। अब इसे, क्योंकि हम इसका जो रोल काटेंगे थोड़ा टेढ़ा काटेंगे। तो आप इसके रोल देख रहे हैं, ये अंदर से बहुत ही लेयर्ड है बहुत। तो अभी मैं इसे काट रही हूँ। अब देख रहे हैं मैं टेढ़ा काट रही हूँ थोड़ा सा। तो इसी तरह टेढ़ा काटना है और थोड़ा मोटा करके काटे, ज़्यादा पतला ना करे। तो मैं आपको कुछ और काट के दिखा रही हूँ। तो इसी तरह टेढ़ा काट लेना है। तो मैंने सारे काट लिया है, मैं आपको दिखा रही हूँ अभी। तो अभी हम इसको थोड़ा सा बेलेंगे और किस तरह बेलना है आप ज़रूर देखें। मैं उंगली से आपको दिखा रही हूँ। इस उंगली से टेढ़ा करके थोड़ा सा बेलन से प्रेस करना है। तब देख रहे हैं बीच में मैंने थोड़ा सा प्रेस किया है और अभी टेढ़ा इसको थोड़ा सा दबा के बेलना है। उसी तरह अगली तरफ भी इसी तरह बेल लेना है।
तो ये बेलने से ये इसका जो लेयर है थोड़ा सा बाहर निकल आएंगे। तो ये थोड़ा मोटा है, मैं थोड़ा सा और बेल के पतला कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पतला ना करें। तो मैं आपको और एक बेल के दिखा रही हूँ। पहले बीच में टेढ़ा करके थोड़ा सा बेलन से दबाए, फिर इसको बेलन से बेले, टेढ़ा करके बेले ताकि इसका जो रोल है, इसका जो लेयर है ये बाहर निकल आए। तो आप देख रहे हैं इसका लेयर बाहर निकल आया है। बिल्कुल इसी तरह सारे बेल लेना है। और अभी मैं तेल गरम कर लिया है। तेल को मीडियम टू लो हीट पर गरम करना है, बहुत ज़्यादा गरम ना करें। और अभी मैं इस डाल रही हूँ इसे फ्राई करने के लिए। और डालने के बाद इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करना है। और जब तक ये ऊपर ना आए तब तक इसे पलटना नहीं है। बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे फ्राई करें तभी ये क्रिस्पी बनेंगे, नहीं तो अंदर से क्रिस्पी नहीं बनेंगे। इसे लेयर है बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे अगर आप लो फ्लेम पर फ्राई करें। तो अब देख रहे हैं ये ऊपर आ गए हैं। तो अभी मैं इसे पलटूंगी, इसे पलट लेना है जब ऊपर आए। तो इसी तरह पलटते रहे और ब्राउन होने तक फ्राई करते रहे। याद रखें ये बिल्कुल धीमी आंच पर फ्राई करना है, नहीं तो बहुत जल्दी ब्राउन हो जाएंगे तो ये अंदर ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो अब देख रहे हैं ये जो लेयर है वो खुल चुके हैं। ये अपने आप जब तेल में डालेंगे धीरे धीरे ये लेयर खुल जाएंगे। इसे फ्राई करने के लिए थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है क्योंकि बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। बिल्कुल इसी तरह ब्राउन करना है। तो लगातार पलटे थोड़ी देर बाद बाद और इसे इसी तरह फ्राई करें। तो मैंने सारे इसी तरह फ्राई कर लिया है ऑलरेडी। तो आप इसका लेयर देख रहे हैं, बहुत ही दिखने में बहुत ही खूबसूरत दिखती है ये जब फ्राई होके निकलते हैं। तो मैंने सारे फ्राई कर लिया है और इसे ठंडा भी कर लिया है। और इसे ठंडा होने के बाद आप किसी एयरटाइट कंटेनर पर स्टोर कर सकते हैं और आप इसे कई दिनों तक स्टोर कर सकते हैं और जब चाहे आप निकाल के चाय के साथ परोस सकते हैं, खा सकते हैं। और आप इस नमक पारे को चीनी के सिरप के साथ भी परोस सकते हैं। ऑलरेडी मैं ये रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहे तो वो वीडियो भी देख सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी बनते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएंगे। फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। तब तक आप खुश रहे और स्वस्थ रहे। अल्लाह हाफिज़।